करने वाली हूं कि मुझे रिक्वेस्ट किया था उनको थैंकि सो मच आप लोग कुछ ऐसे देखना हो पादर से रिलेटेड काम तो आपको में इस चैनल पर स्टेप पूरी बारीकी के साथ पूरी डिटेल में बताती हूं मैं हर एक चीज कल मैंने बताया था कि आपको CTM कैसे क सब्सक्राइब करना चाहिए कि क्या होता है सब्सक्राइब के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशन होगा एड बहुत ज़्यादा असर्थ दिखाता है CTM तो स्रीफ मेकप के लिए जो नौर्बल सीटियम होता है वैसे तो सभी लोगों ने बताया लेकिन ऑइली स्किन पे यूटूब पर लीजिए आपको बिडियो जाके देख लीजिए क्या होता है और सही तरीका क्या है तो आज मैं बताना बनी हूं बैंक तो इससे पहले मैंने किया था तो उसका वीडियो मैंने अप्लोद कर दिया अगर आपने नहीं देखा तो जाकर देख लिए का लॉग बेटी के हैर मेरे बराबरी है बराबर थे मदला भी मैंने उसको एयर लन्थ पर कुछ था यहाँ सब तो उसकी वीडियो भी अप्लोड की है तो आप जाके चैक आउट कर दीजेगा लेकिन से पहले बैंक कैसे कट करना चीब वैसे और इसको फोड़ा सा मैनेज करना है क्योंकि मैंने पिछली बास कट किया था तो यह बहुत अच्छी से नहीं कट हो पाया था और रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि मैं मैं बैंक बताई देखे इस साइड का थीक से कट हुआ था बट इस साइड के चोटे बड़े रह गये थे इसको प्रपर वे बिल्कुल सही तरीके से कैसे कट करना है डिटेल में बताने और इस चैनल प करना चाहते हैं तो ये वीडियो लोगों के लिए है ताकि खुद से आपना बैंक पर सकुर्ण करीके दे तो चलिए पूरे डिटेल में बारी किसे पता रही हूं किप किजेगा स्बसे पहले आपको कभी बाल कॉम करते हो तो इस तरीक ही मोटे नातों वाली बालों को कॉम क करना चैसे आपका हर करने करना चैसे यह काफी यह कंष करने के हां bocaa कंषे बहुत काफी चैंकर तो तो ये बेगा है कोळ कने केने करने लिए हमको चीजितpower is hem टिट सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपने बालों का जितना भी सेक्सन कट करना है उतना इस तरीके से निकाल लेंगे इस से हमने जितना निकाला है उतना ही दूसी तरफ से भी निकालेंगे यह देखे तो देख सकते हो दोनों में कितना डिफेरेंट है इसको अच्छे से कट नहीं हो पाया था तो इस बाने पूरा प्रॉपर तरीके से बता रही हूं इस तरीके से ओके पूरा यह तक इस तरीके तो पूरी टॉपर लाइन एकदम स्टेट लाइन आपको ले लेनी है एक दूर्णों तरफ से अगर स्ट्रेट लाइन नहीं आ रही है तो दोनों से पहले आपको बिल्कुल स्ट्रेट लाइन इस तरीके से निकालनी है अब पीछे के बालों पे कि लगा देंगे ताकि हेर कट करते हैं हमारे पीछे के हेर ना आज है बालों में प्रेंट का जो कट कर रहे हैं तो इसको मैं फ्लाचर की मदद से सेट कर दे रही हूं तो इतने हेर हमको अपने कट करने है तो पहले हम बालों को अच्छे से गीला कर लेंगे तो इस तरीके से मैंने बालों को गीला कर लिया है तो अच्छे से बाल गीले हो चुके आप कटिंग स्टार्ट करेंगे हम लोग तो कटिंग स्टार्ट करने के लिए क्या करेंगे पहले आपको इस तरीके से V-shape में निकाल लेना है वालो को ओकी इसको हम लोग कर देंगे कान के पीछे दूसरी साइड से भी इसी तरीके से जो मारा आइब्रू का एंड पार्ट होता है वहां तक लेके जाना है और इस तरीके से कर देना है अब इसके बाद हमको जोड़ पड़ेगी पतले दातों वाली कॉम्ब की आप देख लिजे प्रॉप और एकदम लाइन होनी चाहिए आपकी इस तरीके से आप खुद से घर पे बैंक कट कर शकते हो इस तरीके से कॉम में फटा लेंगे है जो को में यहां तक करने हैं युटनी लेंग्च चाहिए लेकसे सिलाने हम इस तरीके से गुमा देना है यान िखाना हम तुछ से लुव करना है कहां से लिप्स से लिप्स के पास से इस तरी के से कट करने दिखा आपने इस तरी के जब यह सूखेगा क्योंकि मेरे बाल थोड़ी से करली में है तो अगर यह जब सूखेगा तो यह आटोमेटिकली ऊपर चला जागा अगर सॉट्स बैंक कट करने हैं तो की चीज का ध्यान रखने आपको इस तरी के से में गूमान है और आपको कैची को यह आइवर्यों के ऊपर से कट कर देते हो तो क्या होगा अगर यहाँ से एक बहुत बखवास लगेगा अपका य्च्छ चाहिए था उसके लिए तो अगर कि वे टाटा आपको यहां तक लैंथ है तो आपको कट करना है होगाँ है यहां से ऊके तो आपका प्रॉपर लेंथ हाएगा लेकिन मुझे लॉंच सब्सक्राइब मैं और इसको चेक कईए तो क्या आगे कि अगर कि सब्संद के आए पूरी बारे किसे बता रही है अब आपको नोट시에 ले लेना है लेना है और जो आपकी गाईडलाईन है उसके अकॉड़िक यह रहे हमारी गाईडलाईन है इस फिंगर को बिल्कुल स्ट्रेक्त करने हैं और और यहां से ग्राइड लाइन से मिला देंगे और यह हमारा कट हो गया पूरा तरीके से आपको बैंक कट करना है तेम इसी तरीके से दूसरी साइड कट करेंगे अब इदर का भी हेर ले लेंगे और जैसे हमने उदर से किया था वैसे ही इसको भी पकड़ेंगे बिल्कुल स्ट्रेट ओके नोज के पास लेके आएंगे दैन जो हमारी गाइड लाइन है सीजर को भी बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगे कि अई इस तरह किते पकhtaड लेते हैं ता कि आच्छे से समझ मे आए और यह हमारी गायड लाइन है और यह हमारा सीजर है और ऐसे नहीं समझ में आ रही है तो आप ऐसे कर लो और ऐसे फिंगरत्रिप्स को देखो और जो गाइड लाइन है उसके अपोरिंग फीजर को बिल् बिल्कुल बर्द आप देख करते हो और फिर भी थोड़ा भी चोटा बड़ा लग रहा है तो आप क्या करोगे इस तरीके से लेंगे बैसे तो यह बराबर है तो फोड़ा समझे यहां का जादा लग रहा है तो इसको करदेंगे और इसके बाद ही हमाद कटिंग कम्प्लीट हो गया है अब आपको साइड मांग रखनी है आप साइड रख सकते हो कोई भी कटिंग कर रहे हो आपको सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो पाइटिशन है वह आपको सेंटर से ही रखना है क्यूंकि अगर आप सेंटर से रखोगे तो जैसे मैंने इस साइड लाया आपने बालों को तो यह पॉपर तरीके से छोटा बड़ा नहीं है लेकिन आपने अगर साइड स मसीन पर घुमा सकते हो और अच्छा ता लुप दे सकते हो और इसे बहुत जादा शोटा नहीं हुआ है और फ्रेंट से आपका शोटा भी हो गया है और लुप भी काफी अच्छा आ रहा है करेंगे अगर आप साइंटर पार्टिशन करते हो थोड़ा सा स्टेट्निक कर दोगे तो कुछ इस तरीके का लोग आएगा जो कि काफी प्यारा लगता है तो आपको कैसा लगा वीडियो कैसी लगे यह हेयर कटिंग आप ज़रूर बताएगे इस तरीके सेंटर पार्टिश साइड पार्टिशन से लगने वाजते कैसा लोक आरा है वो मैं दिखाती हूंआ यह तchmal अगर आपको सैंटर पार्टिशन पे मैं भी अपने बैंक्स को आप स्ट्रेटनर से इस तरीके का लूप दे सकते हो जो की फ्रंट से थोड़ा उठाओ देखे जो आता है वो बहुत प्यादा लगता है तो इस तरीके से आप स्ट्रेटनर की मदद से इसको कर्श रखते हो और काफी अच्छा लग रहा है बट मैं अच्छा लगेगा और बालों की क्वालिटी भी मेरी पहले की हिसाब से बहुत ठीक हो चुकिए और हेरफॉल भी बहुत कम हो रहा है तो मैं साइट पार्टिशन के साथ मैंने मिडल पार्टिशन के लिए स्टेटनर की मदद से वैसे सेट किया था बट मुझे साइट पार् सेट नगल कर रहे हो तो आपको फिर से स्टेटनर लेना हो जैसे हमने मिडल पार्टिशन के लिए किया था तेम टूसे वैसे ही स्टेटनर को लगाना है और यह जो पीछे से भी थोड़े से बालों को लेंगे ताकि अच्छे से बिल्कुल अच्छा सा लूक आ जाए उसके प्रेंट बैंक्स के जर्ट पीछे से और इस तरह के से घुमाएंगे पीछे के बाल स्टेटनर में से आगी की तरफ आजाने चाहिए और धीर धीर खीच देंगे इस तरह के से तो आपका जो लुक है वह काफी अच्छे से आजाएगा और बैंक्स भी काफी प्यारा लग रहा है भहुत अच्छे से दिख रहा है यहां पर आयं हो कि आपको अच्छे से समझ में आया हो कि तरीका कसे करते हैं आपको अगर बहुत अपने उपर बताया है तो नीचे के भी एसको थोड़ा सा यह के पास के यह को इस तरीके से लिया है हैंड फ्रेंट की उपर की तरब से मोड़ते हुए इस तरीके से स्टेटनर को कीच लेंगे और यह हमारा अल्मोस्ट डन हो चुका है जो हेर कटिंग है तो गैसा लगदा है आपको हेर स्टाइल एंड हेर कटिंग कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा और यह है फूरा फाइनल लुक आप भी जरूर ट्राइग कीजेगा अगर आपका फेस मेरी तरह की तरीके का है जो फेस का सेफ है फोरा राउंड में तो आप इस तरीके से बैंक का ट्रक्स रखते हो यह तो ऑगर बैडल के बालो को कर रहे हो तो भी आपको इस चीज का ध्यान दखना है कि आपको स्टेटनर को हमेशा ऊपर की तरफ से गुमाना है और इस तरीके से गुमाती जाओगे दीर-दीर कीचोगे तो इनीचे की तरफ जाकी कर्द हो जाएगा और काफी प्यारा सा लुक आ जाता है आपके बालोगा यह तो बात होगी बैंक्स कट की जो की काफी रिक्वेस्ट आ रही थी मुझे और जिनने भी रिक्वेस्ट किया था स्वरी मन कर नाम भूल गई हूं तो उनको थैंक्यू सो मच आपको भी कुछ चाहिए होगा पार्लर स और कुछ दिन पहले ही तो इसकी वीडियो भी अपलोड कि हुई है पतले हलके छोटे बाल है बालों में कोई कटिंग अच्छे से नहीं हो पाती है तो वीडियो जाके चैक आप लिजेगा वीडियो आपको आई बटन पर मिल जाएगा तो इस तरीके का लुक आया और बालो बट जैसे ही पूरा अच्छे से समझ में आज मतलब बाल मेरे ठीक हो जाते हैं ज़ड़ना रुख जाता है और सब कुछ ठीक से हो जाता है तो मुझकी वीडियो सेयर करूंगी साथ के साथ वीडियो तो सेयर करी रही हूं लेकिन पूरा प्रपर वे में एक वीडियो बना आप श्रेट यह यह भी शेप करोगे तो और ज़्यादा आपके बाल फसले लगेंगे तो इप आभी चल जायागा लेकिन यू एंड वी शेप के लिए आप पतले हलके बाल नहीं है पतले हलके बालों में थोड़ा सा अब को डिफरेंट लुक चाहिए होता है डिफरेंट पतले दिख रहे हैं बैक से आप देखरों काफी घंडी डिख रहे हैं क्लचर लगाओं तो कुछ इस तरी की कर्लू कि का बेंक कट करें तो क्बहुत ही बात है तो आज केले इतना ही फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो के साथ तब तक लब्भाण ख्यार रखिए तो